Students, good morning all of you. Welcome back on my YouTube channel. So आज हम स्टार्ट करेंगे क्लास फिफ्थ का chapter number two our likes and dislikes का वीडियो का पार्ट सेकंड, जो कि हमारा यहाँ डिफरेंटली एबल्ड पीपल से स्टार्ट होएगा। इससे पहले तक हमने पार्ट फर्स्ट में पढ़ लिया है, अब हम पार्ट सेकंड में डिफरेंटली एबल्ड पीपल से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। So differently abled people means अलग तरह के लोग। You know that our sense organs helps us to know about your surroundings. आप अच्छे से जानते हैं कि आपके जो सेंस ऑर्गन्स हैं वो हमें हमारी जो सराउंडिंग्स होती हैं, जो आसपास की चीज़ें होती हैं, उनके बारे में जानने में क्या करते हैं, हेल्प करते हैं। But have you ever thought about the people who are not able to hear, see और स्पीक? लेकिन अब हम उन लोगों की बात करें जो ना तो सुन सकते हैं, ना बोल सकते हैं, ना देख सकते हैं। So such people have a better sense of smell, touch and taste. So ऐसे जो लोग होते हैं उनके अंदर एक बहुत ही अच्छा सेंस होता है स्मेल करने का, टच करने का और टेस्ट करने का। ये क्या होता है, एक अच्छा सेंस होता है महसूस करने का। स्मेल को महसूस कर सकते हैं वो, टच को, टेस्ट को, तो ये क्या होता है, एक सेंस होता है। These qualities help them to lead their lives, lives as normally as possible. ये जो क्वालिटीज़ हैं ये उनको अपनी ज़िंदगी जो है वो नॉर्मली जीने में क्या करती हैं, हेल्प करती हैं। These people are called differently abled people. ऐसे ही लोगों को हम क्या कहते हैं, डिफरेंटली एबल्ड पीपल कहते हैं, मीन्स कि अलग तरीके के लोग कहते हैं। Sonu is visually challenge. Sonu क्या है, विजुअली चैलेंज है। विजुअली चैलेंज मीन्स कि विकलांग हो, मीन्स कि वो देख नहीं सक रहा है या फिर वो सुन नहीं सकता, बोल नहीं सकता, चल नहीं सकता, तो इसको हम क्या कहेंगे, एक तरीके से विजुअली चैलेंज कहेंगे। ही कैनॉट सी, वो देख नहीं सकता। ही कैनॉट रीड और राइट लाइक एस, वो हमारी तरह ना तो लिख सकता है ना ही कुछ पढ़ सकता है। However, he studies in a school meant for the blind children. In this school, children use the Braille system. लेकिन वो एक स्कूल में पढ़ता है जो कि ब्लाइंड चिल्ड्रन के लिए जाना जाता है, मीन्स कि जो अंधे लोग हैं उन बच्चों को उस स्कूल में पढ़ाया जाता है। इस स्कूल में जो चिल्ड्रंस हैं, जो बच्चे हैं, वो ब्रेल सिस्टम का यूज़ करते हैं। अब ब्रेल स्क्रिप्ट मीन्स कि ब्रेल लिपि। अब ये ब्रेल सिस्टम, ब्रेल स्क्रिप्ट क्या होता है, सो स्टार्ट करते हैं। The Braille script is written with the help of a series of raised dot. जो ब्रेल स्क्रिप्ट है वो रेज्ड डॉट की हेल्प से एक सीरीज में लिखा जाता है। विजुअली चैलेंज और blind people can feel the pattern of dots on paper with the help of their fingers and read what is written. इसके अंदर जो विजुअली चैलेंज जो लोग होते हैं और जो ब्लाइंड पीपल होते हैं, इस पैटर्न को अपने फिंगर्स से, अपनी फिंगर्स की हेल्प से इन डॉट के पैटर्न को टच करके उसके अंदर, अ, जो लिखा हुआ है उसको रीड करते हैं, अ, मतलब कि जो उसमें लिखा हुआ है उसको रीड करते हैं और समझने की कोशिश करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है in the Braille script each letter has six dots arranged in different ways. Braille, Braille script में जो प्रत्येक लेटर है उसके अंदर छह डॉट्स होते हैं जो कि अलग तरीके से, अलग-अलग तरीके से, डिफरेंट वेज से क्या होते हैं, अरेंज होते हैं। ए ब्रेल लेटर, नंबर और other character is made by raising one और more dots in a group. जो ब्रेन, जो ब्रेल लेटर है या फिर नंबर हम कोई लिखना चाह रहे हैं तो उसके अंदर क्या करते हैं, एक या, अ, मोर, अ, मोर देन वन जो डॉट्स हैं, जो बिंदु हैं, उनको क्या कर देते हैं, उठा देते हैं, जिससे कि बच्चे, चिल्ड्रन को पता लग जाता है कि अगर मान लो कि दो डॉट्स उठे हुए हैं तो बी होगा, ठीक है, एक डॉट उठा हुआ है तो ए होगा, ठीक है, इस तरीके से। The large dot represent raised dot. जो लार्ज डॉट है, जो बड़ा डॉट है, वो क्या रिप्रेजेंट करता है, रेज्ड डॉट को रिप्रेजेंट करता है। The small dots help identify the position of the dots within the group. लेकिन जो स्मॉल डॉट्स हैं वो क्या हेल्प करते हैं, जो डॉट्स ग्रुप के अंदर जो डॉट्स हैं उनकी पोजीशन को आइडेंटिफाई करने में हेल्प करते हैं। जैसे कि देखो ये लिखा हुआ है ए बी सी डी, ये सब लिखा हुआ है, इसके अंदर ए के अंदर एक बड़ा डॉट है, बाकी फाइव कैसे डॉट हैं, छोटे डॉट हैं। मीन्स कि जो, अ, लार्ज डॉट है वो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, रेज्ड डॉट को। मीन्स कि ए जब लिखेंगे तो उसमें क्या वन रेज्ड डॉट होएगा, बी में टू होंगे, सी में भी टू है, लेकिन इनकी पोजीशन क्या है, चेंज है। अब बी में तो ऐसे इस तरीके से है, सी में इस तरीके से, डी में थ्री है, ई में फिर से टू है, एफ में थ्री है, तो इस तरीके से ये क्या है, ब्रेल स्क्रिप्ट है। ठीक है, नेक्स्ट है the small dots do not show in the, uh, embossed Braille. Means कि जो स्मॉल डॉट्स हैं वो उभरे हुए नहीं होते हैं। Mohit is deaf and dumb. जो मोहित है वो बहरा और गूँगा है। डीफ मीन्स होता है बहरा और डम्ब मीन्स होता है गूँगा। तो मोहित जो है वो क्या है, बहरा है और गूँगा है। He can neither speak nor hear. वो ना तो बोल सकता है और ना ही सुन सकता है। He uses the sign language to communicate. वो आपस में उस अपनी बात को एक दूसरे तक पहुंचाने के लिए क्या करता है, साइन लैंग्वेज का यूज़ करता है। अब साइन लैंग्वेज क्या होती है, the sign language involves the movement of hands and fingers to communicate. Sign language में क्या होता है, हैंड्स की और फिंगर्स की मूवमेंट करके वो क्या करता है, कम्युनिकेट करता है, अपनी बात पहुंचाता है अगले इंसान तक। ठीक है, नेक्स्ट है however he carries on all the other activities like other children.
हालाँकि वह अन्य बच्चों की तरह अन्य सभी गतिविधियों को करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है Helen Keller. Helen Keller. So Helen Keller was a brave and courageous girl. जो हेलन केलर थी वो एक बहुत ही ब्रेव और कॉर्जियस गर्ल थी। She was born on twenty seventh June eighteen eighty in Tuscumbia, a small town of USA. USA में एक स्मॉल टाउन है टस्कम्बिया, जिसमें कि जो हेलन केलर है उसका जन्म हुआ। कब हुआ? ट्वेंटी सेवेंथ जून 1880 में। She was born with all her sense organs functioning properly. जब उसका जन्म हुआ तो उसके सभी जो सेंस ऑर्गन्स थे वो अच्छे तरीके से काम कर रहे थे। Unfortunately she lost her sense of hearing and sight due to illness. दुर्भाग्य से वो बीमार हो गई और जिसके कारण उसने अपनी जो सुनने की और जो देखने की जो उसका सेंस है वो क्या हो गया, लोस्ट हो गया। She become blind and deaf when she was about three year old. वो जब तीन साल की थी तो वो आँखों से अंधी हो गई थी और कानों से बहरी हो गई थी। ठीक है। By the time when Helen was six her family had become desperate. जब वो छः साल की हुई तो उसकी जो फैमिली है वो मायूस हो गई। Doctors confirm that she would never see or hear again. Doctors ने ये कंफर्म कर दिया था कि वो ना तो कभी देख सकती है ना कभी सुन सकती है। But her mother did not lose hope. लेकिन उसकी जो माँ थी, हेलन की जो मॉम थी, उसने अपनी हिम्मत नहीं हारी। She met Alexander Graham Bell who was then concentrating on the teaching of deaf children. वो एक अलेक्जेंडर ग्राम बेल का जो आदमी था उससे मिलती हैं, जो कि उस टाइम जो डीफ चिल्ड्रंस होते हैं उनके ही, उनके बारे में ही पढ़ाई का वो कर रहा था। He appointed a teacher named Anne Sullivan for her. उसने अपनी बेटी के लिए, अपनी जो हेलन थी उसके लिए एक टीचर अपॉइंट किया, नियुक्त किया, जिसका नाम क्या था, Anne Sullivan. One day the teacher put Helen's hand in water and she spelled the word water. Helen understood and after this she learned to read and write in Braille. एक दिन उसके टीचर ने क्या किया, हेलन के हाथ को पानी में डाल दिया और उसने कहा वाटर। तो हेलन ने उस जो वाटर है उसको समझ लिया और उसके बाद उसने उस जो वाटर वर्ड है उसको कहाँ पढ़ा, ब्रेल में पढ़ा। Her teacher taught her to speak. उसके टीचर ने कहा, उसको बोलने के लिए कहा। Helen touch the teacher's face and mouth when she spoke.
Helen ने अपने टीचर का फेस और फेस और जो माउथ है वो क्या किया? टच किया जब वो बोल रही थी। Then she touch her own face फिर उसने खुद का फेस टच किया एंड माउथ टच किया and said the same word और फिर उसने सेम वर्ड बोला। She continued her studies and learn five languages वो उसने अपनी स्टडी कंटिन्यू रखी और फिर उसने कितनी लैंग्वेज सीखी? पाँच लैंग्वेज सीखी। Later she studied in a college उसके बाद वो कॉलेज में पढ़ी। She was the first deaf and blind person to graduate from the college वो पहली अन, आ, मतलब बहरी और अंधी लड़की थी जिसने कि कॉलेज से क्या किया? ग्रेजुएशन किया। She later become a world famous speaker and writer उसके बाद वो वर्ल्ड की फ़ेमस स्पीकर और राइटर बनी। She wrote a book on her own life called the story of my life my life उसके बाद उसने अपनी लाइफ के ऊपर एक बुक लिखी जिसका नाम क्या था? The story of my life which has inspired millions of people like her जिसने कि बहुत से लोगों को इंस्पायर किया जो कि उसकी तरह विजुअली चैलेंज पीपल थे, जो कि अंधे थे, बहरे थे, जो ना बोल सकते थे, ना पढ़ सकते थे, उनको इंस्पायर किया। सो, स्टूडेंट्स आपका जो चैप्टर है वो कंप्लीट हो गया है। इससे नेक्स्ट वीडियो में हम इसकी एक्सरसाइज करेंगे। Okay thank you.